जैश्री राधे, पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में पणाम, आज पुझेश्री स्वामी राम सुगदाजी महराज कहते हैं, भगवान के नाम का जप होता रहे और मन में भगवान के श्री विग्रे का ध्यान होता रहे मन खिच जाए केवल राम नाम में ही उसके बाद यह अपने आप होता है फिर करना नहीं पड़ता रोम रोम से नाम निकलता है राम नाम लेना नहीं पड़ता इतना खिच जाता है कि छुटाए नहीं छूटता बंगाल में श्री चैतन्य महापरभु भगवान के बड़े नाम प्रेमी हुए हैं उनके यहां कोई एक भगत था वह हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे निरंतर जब करता रहता था किसी ने चैतन्य महापरभु से जाकर कहा कि महराज ये सोच के समय भी नाम जबता रहता है जब उस भक्त से पूछा गया तो उसने कहा हां महराज ऐसा होता है चैतन्य महाप्रभू ने बुला कर उससे कहा उस समय ख्याल रखा कर मत बोला कर अब वह क्या करता शौच करने जाता तो जीब को पकड़ लेता फिर उसकी लोगों ने शिकायत की कि महराज यह शौच जाते समय जीब को पकड़े रखता है महाप्रभू ने कहा तु यह क्या करता है तो उसने कहा महराज मैं क्या करूँ जीब मानती ही नहीं पर आपने कह दिया इसलिए आपकी आग्या पालन करने के लिए जीब को पकड़ लेता हूँ तब उन्होंने कहा कि तेरे लिए किसी अवस्था में नाम जपने में कोई दोश नहीं पर जीब मत पकड़ा कर इस प्रकार जिसको भगवन नाम में रस आता है वही जानता है कि नाम में कितनी विलक्षनता है क्या अलोकिकता है लोगों की शिकायत होती है कि मन लगता नहीं जब होता नहीं पर जो हरदम ही नाम जबते हैं रात में दिन में उनके हरदम ही नाम जब होता रहता है ऐसे ही बात अरजुन की आती है अर्जुन के सोते समय कृष्ण कृष्ण नाम का उचारन होता रहता था इसी प्रकार एक बार अर्जुन जब सो रहे थे तो वहाँ नारज जी, शंकर जी, ब्रह्मा जी सब आ गए बड़े-बड़े संति कठे हो गए भगवान भी आ गए अर्जुन के रोम रोम से उचारन नाम का होता रहता था सहजा नाम सिमर्दा है मुकसे ही नहीं रोम रोम से भगवन नाम का उचारन होता है गोरकपुर के पास ही बरहज गाउं में एक परमहंस जी महाराज रहा करते थे उनके शिश्य का नाम था श्री रागवदास जी वे उत्तर प्रदेश के गांधी कहे जाते थे उन परमहंस जी महराज के शरीर को छुआ जाता तो ओम का उचारण होता था एक बार पहलवान राम मूर्ती जी उनसे मिलने के लिए गए परमहंस बाबा के पैर की अंगुली वे अंगूठे से जप हो रहा था उन्होंने पहलवान से कहा अंगूठे को हिलने से रोको परंतु वे अंगूठे को रोक नहीं सके तो कहा कि तुम्हारे में जितना बल है उससे ज्यादा बल तो बाबा के एक अंगूठे में है नाम महराज का कितना विलक्षन प्रभाव है वह प्रभाव आदर पूर्वक जपने वालों के सामने प्रकट होता है बाकी दूसरे लोग क्या जाने लोक लाहू परलोक निबाहू राम नाम इस लोक और परलोक में सब जगे काम देता है इसलिए गोस्वामी जी कहते हैं मेरे तो माए बाप दौव आखर रा और मा ये मेरे माबाप है संसार में माता पिता के समान रक्षा करने वाला पालन करने वाला हित करने वाला दूसरा कोई है ही नहीं गो स्वामी जी कहते हैं कि हमारे तो दोनों अक्षर माता पिता है हमारा पालन करने वाले जो माबाप का भक्त होता है उस पर भगवान राजी हो ही जाते हैं राम नाम से भगवान मिल जाएं दर्शन दे दें लोक में परलोक में सब जगे ही वह निर्वाह करने वाला है लोक में जो चाहिए वह देने वाला चिंता मनी है और परलोक में भगवत दर्शन कराने वाला है कई ऐसे आदमी देखे हैं जो दिन भर मांगते रहते हैं गूमते फिरते हैं परन्तु उनका पेट नहीं भरता ऐसी दशा में वे भी अगर एकांत में राम राम करने लग जाएं तो पृत्यक्ष में उनकी भी ठाठ लग जाएगा अन जल कपड़े आदी किसी चीज की कमी रहेगी नहीं अब नाम जब करते नहीं तो उसका क्या किया जाए नाम जब करके देखा जाए तो भाग्य खुल जाता है विलक्षन बात हो जाती है जीते जी भाग्य में विशेश परिवर्तन भगवन नाम से होता है इसमें कोई संदेह की बात नहीं साधार्ण आदमी भी नाम जब में लग जाता है तो लोगों पर विशेश असर प कस्तूरी को सौगंद दिला दें कि तुम सुगंदी मत फैलाओ तो क्या वह रुक जाएगी। सुगंद तो फैल ही जाएगी। इसी तरह से कोई चुपचाप भी भजन करे। और किसी को पता ही न लगने दे तो भी महाराज यह तो प्रकट हूँ ही जाता है। उसकी विलक्षनता अलोकिकता दीखने लगती है लोगों पर असर पढ़ने लगता है क्योंकि भगवान का नाम है ही ऐसा विलक्षन इसलिए लोक और परलोक दोनों में लाब होता है साधारण घर का बालक साधू होकर भजन में ततपरता से लग जाता है तो वह संत महात्मा कहलाने लगता है बड़े चमतकार उसके द्वारा हो जाते हैं जिसको पहले कोई पूछता ही नहीं था बात क्या है? यह सब भगवन नाम की मेहमा है बरनत बरन प्रीती बिलगाती ब्रम जीव सम सहज संगाती इन रय आ और मै का वर्णन किया जाए तो यह अलग-अलग दीखते हैं मानो यह तीनो वर्ण क्रिशानू भानू और हिमकर के बीज अक्षर है वरक्ष में बीज से ही शक्ति आती है इसी प्रकार अगनी सूर्य और चंद्रमा में जो शक्ति है वह राम नाम से ही आई है गीता में भगवान कहते हैं कि इन में जो वशेष्टा है वह मेरी ही है नाम और नामी अभेद है इनके उच्चारण अर्थ और फल में भिन्नता दिखती है वर्णन करने में यह अलग-अलग दीखते है प्रिती भी अलग-अलग दीखती है परन्तु रा और मैं दोनों ब्रह्म और जीव के समान सहज संगाती है अते स्वते सदा एक साथ रहने वाले साथी है सदा एक रूप हैं और एक रस रहने वाले है ब्रह्म और जीव का अर्थ क्या है ममे वांश जीव लोके जीव भूतसनातना ममे वांश यह जीव परमात्मा का साक्षात अंश है और यह परमात्मा को प्राप्त हो जाता है प्राय सब लोग स्वार्थ से ही प्रेम करने वाले हैं भाईयों सुर नर मुनि सब की यह रीती स्वारत लाग करें सब प्रीती स्वारत मीत सकल जगमाही सपने हुउ प्रभु परमारत नाही प्राया सब लोग स्वार्थ से ही प्रेम करने वाले हैं परंतु हेतु रहित जग जुग उपकारी दो बिना स्वार्थ के हित करने वाले हैं तुम तुम्हार सेवक असुरारी एक तो प्रभु आप और दूसरे आपके प्यारे भक्त ये बिना स्वार्थ बिना मतलब के दुनिया मात्र का हित करने वाले हैं गीता में भी भगवान कहते हैं मेरे को सब प्राणियों का सुहर्द जानने से शांती मिलती है सुहर्द सर्वदेही नाम भगवान के जो भक्त होते हैं वे प्राणी मात्र के सुहिर्द होते हैं, दुनिया का हित कैसे हो ऐसा भगवान का भाव निरंतर रहता है, इस तरह भगवान के प्यारे भक्तों के फिर्दय में भी दुनिया मात्र के हित का भाव निवास करता है, कि उमा संत कई इहें ही बढ़ाई, मंद करत जो करें भलाई अपने साथ बुरा बरताव करने वाले का भी संत भला ही करते हैं इसलिए नीती में देखा गया है कि उंख को कोलू में पेरा जाए तो भी वह मीठा ही, मीठा रस सबको देता है ऐसा नहीं कि इतना तंग करता है तो कड़वा बन जाओं वे मीठा ही निकलता है क्योंकि उसमें भरा हुआ रस मीठा ही है ऐसे ही संत महात्मा को दुख दें तो भी वे भलाई ही करते हैं क्योंकि उनमें भलाई ही भलाई बरी हुई है यह विलक्षन बात है कि भगवान स्वभावी की ही सबका हित करने वाले हैं भगवान का भजन करन अर्थात्विछ प्रोभाव शाली हो जाते हैं नाम जब से उनमें भी विलक्षनता आजाती हैं नर नारैन सरिश उसुब्राता, जग पालक विशेशीrente इजन्तर्ाता ये दोनों अक्षर नर और नारैन के समांस ब्रोभाव से हैं। ये जगत का पालन और विशेश रूप से भक्तों की रक्षा करने वाले हैं जैसे नर और नारायन दोनों ने तपस्या करी थी साथ में ही रहते थे लोगों के सुख के लिए आनंद के लिए और वे सुख शान्ती से रहे इसी बात को लेकर बद्रिक आश्रमुत्रा खंड में तपस्या करते हैं इसी तरह से नाम महराज भी सब की रक्षा करते हैं ये दोनों अक्षर भाई भाई हैं जग पालक विशेश जनतराता मातर जगत का पालन करते हैं और जो भगवान के भक्त होते हैं उनकी विशेशता से रक्षा करते हैं ऐसा ही संतों का स्वभाव होता है और दुष्टों का स्वभाव कैसा होता है बैरू अकारन सब काहुसों जो कर हित अनहित ताहुसों हित करने वाले के साथ भी वे विरोध करते हैं पर भगवान के भख्त सब का हित करते हैं और अपना अहित करने वालों पर भी वे विशेश किरपा करते हैं। पर नाम जैश्री राधी।